हाई मैं सुजोई चौराशिया भारत का एक आमनागरिक और दिली का एक बिजनिसमेंट मैं आपको सिरफ ये बताने आया हूँ कि कोरोना की वज़े से हम बहुत रोचुकें किसी ने हमें मास्क बेचा है तो किसी ने सैनिटाइजर लेकिन अगर आप व्यवस्तविक्ता देख कोरोना हुआ है ये गरीबों की विमारी ने रहीजियों की विमारी लगती है जितने लोग कॉरेंटाइन हुए उन्हें एरपोर्ट से पकड़ के लिए जाया जा रहा है अब हमें सोशल डिस्टेंसिंग की बात कर रहे हैं कि आप डिस्टेंस में की दिये हिंदुस्तान जै देखें तो दो हिस्सों में बटा हुआ है एक जो हैव्स हैं जिनके पास अच्छी नौकरिया है चाहे कॉर्पोरेट्स की हो या प्राइवेट बिजनेस की इन लोगों की सैलरी आएगी इन लोगों को घर में बैठे पैसा मिलेगा चाहे ये ऑफिस जाए या ना जाए लेक इने वरकर्स को घर से बैठके काम करने के लिए अगर आपका बिजनेस मैनुफैक्ट्रिंग का है यह हर बिजनेसमेन के लिए सोचने की बात है कि कॉरोना वायरेस के आने के बाद की दुनिया कैसी रहीगी क्या आप फ्यूचर के लिए प्रॉपरली सेफगार्डेड है क्य लेकिन इंटरनेट के जमाने में, एकोमर्स के जमाने में क्या हिंदूस्तान का बिजनसमैन इस चीज़ के लिए तयार है अगर आप यह जानना चाहोगी कि इसकी तयारी कैसे की जा सकती है हम e-commerce का इस्तेवाल कैसे कर सकते हैं और digital world का फायदा हिंदुस्तान जैसी economy के businessmen तक कैसे पहुचा सकते हैं तो मेरे वीडियो को like और subscribe जरूर कीजिएगा आगे मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि e-commerce के क्या क्या आप खमाने के तरीके हैं और business चाहे आपका online हो या offline आप इसे आगे अपने business को improve करने के लिए कैसे इस्तमाल कर सकते हैं नमस्कार, thank you, शुक्रिया